हाय फ्रेंड्स, आज हम लोग प्याज के पकौड़े बनाएंगे, वो भी बिल्कुल अलग तरीके से। ये ऊपर से क्रिस्पी होता है और अंदर से एकदम सॉफ्ट होता है। इसमें पिज्जा का भी फ्लेवर आता है, इसलिए आपके बच्चों को भी बहुत पसंद आएगा। तो फिर देर किस बात की, चलिए रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, इसे बनाने के लिए मैंने चार छोटे साइज का pyaj लिया है, जिसे मैंने छीलकर इसको साफ पानी से धुल लिया है। अब इसे हम कट करेंगे। इसे हमें इस तरीके से लंबा लंबा कट करना है। ये देखिए, इस तरीके से हमें लंबा लंबा और पतला पतला कट करना है। अब इन सभी pyaj को मैंने कट कर लिया है। अब इन कटे हुए pyaj को हमें अच्छे से मसलना है ताकि इनके सभी लच्छे अलग हो जाएं। अब ये देखिए, मैंने सारे लच्छों को अलग कर लिया है। अब इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो मैं यहाँ आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा छोटा चम्मच धनिया पाउडर और एक छोटा चम्मच अजवाइन को इस तरीके से मसल कर डाल रही हूँ। अजवाइन को मसल कर डालने से इसका टेस्ट बढ़ जाता है। अब इस नाश्ते को क्रिस्पी और कुरकुरा बनाने के लिए इसमें डालेंगे चावल का आटा। तो मैंने यहाँ तीन बड़े चम्मच चावल का आटा डाला है। इसके बाद इसको बाइंडिंग देने के लिए इसमें डालेंगे कॉर्नफ्लोर। तो मैंने यहाँ दो चम्मच कॉर्नफ्लोर डाला है। आप कॉर्नफ्लोर की जगह बेसन का भी यूज कर सकते हैं। इसके बाद इसमें डालेंगे स्वाद के अनुसार नमक। अब इन सभी को अच्छे से मसलते हुए मिक्स करेंगे। हमने इसमें नमक डाला है, इसलिए pyaj अभी पानी छोड़ेगा, इसलिए हम इसमें पानी का यूज नहीं करेंगे। अब मैंने इसे मिक्स कर लिया है। अब इसमें डालेंगे आधा नींबू का रस। अगर आपके पास नींबू अवेलेबल नहीं है तो आप इसकी जगह खटाई पाउडर का भी यूज कर सकते हैं। अब इन सभी को अच्छे से मिक्स करेंगे। इस मिक्सचर को हमें थोड़ा सूखा ही रखना है। अब यह मिक्स हो चुका है, इसे साइड में रख देंगे। इसके बाद एक बाउल में मैंने लिया है तीन मीडियम साइज का उबला हुआ Aalu, जिसे मैंने इस तरीके से मसल दिया है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ आधा छोटा चम्मच चिली फ्लेक्स, आधा छोटा चम्मच पिज्जा मिक्स। इससे एकदम पिज्जा वाला फ्लेवर आएगा नाश्ते में। इसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ आधा छोटा चम्मच काली मिर्च पाउडर, स्वाद के अनुसार नमक और थोड़ा सा धनिया पत्ती। अब इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप चाहे तो इसमें थोड़ा सा चीज को भी ग्रेट करके डाल सकते हैं, इससे नाश्ते में एकदम चीजी फ्लेवर आएगा। अब यह मिक्स हो चुका है। अब अपने हथेलियों पर थोड़ा सा तेल लगाएंगे और इस मिक्सचर में से एक छोटा सा पोर्शन लेंगे और इसे इस तरीके से प्रेस करते हुए अपने हथेलियों के बीच में घुमाएंगे और इसका एक बॉल बना लेंगे। तो ये देखिए, मैंने एक बॉल बना लिया है। इसी तरीके से हम सभी बॉल्स को बनाकर रेडी कर लेंगे। इसके बाद एक बाउल में लेंगे तीन चम्मच मैदा और इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक। अब नमक और मैदा को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जब यह मिक्स हो जाए तो इसमें पानी डालकर इसका एक घोल तैयार कर लेंगे। पानी हम थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे, नहीं तो इसमें गुठलियां पड़ जाएंगी। हमें इसका एक पतला घोल बनाकर तैयार करना है। ये देखिए, हमें इसकी कंसिस्टेंसी कुछ इस तरीके की चाहिए। अब हमारा घोल रेडी है। अब हम एक Aalu का बॉल लेंगे और इसे इसके अंदर डालकर इसे चारों तरफ से इस तरीके से कोट करेंगे। फिर इसे निकाल कर हम pyaj वाले मिक्सचर में इस तरीके से डालकर इसे pyaj के मिक्सचर के साथ इस तरीके से कोट करेंगे और इसे अपने हाथों के बीच में इस तरीके से प्रेस करते हुए इसका एक बॉल तैयार करेंगे। इसे हमें अच्छे से हल्के हाथ से प्रेस करना है ताकि इसका एक बॉल प्रिपेयर हो जाए।
ये देखिए, एक बॉल प्रिपेयर हो चुका है। अब मैं आपको एक दूसरा बॉल बनाकर दिखाती हूँ। ये देखिए, हमें सबसे पहले मैदे के घोल में इस तरीके से बॉल को डालना है, फिर इसे इस तरीके से pyaj वाले मिक्सचर में डाल देंगे और इसे pyaj वाले मिक्सचर से चारों तरफ इस तरीके से कोट कर लेंगे और इसे अपने हथेलियों के बीच में इस तरीके से हल्के हाथ से प्रेस करते हुए इसका एक बॉल बना लेंगे। ये देखिए, बड़ी आसानी से बन जाता है, कोई कठिन काम नहीं है। ये दूसरा बॉल भी रेडी हो चुका है। इसी तरीके से हम सभी बॉल्स को बना लेंगे। अब इन्हें फ्राई करेंगे। इन्हें फ्राई करने के लिए एक कढ़ाई में तेल गरम करेंगे और इसमें एक बार में पाँच से छह बॉल डाल सकते हैं। इन्हें तेल में डालने के बाद हम तुरंत नहीं पलटेंगे। अगर हम तुरंत पलटेंगे तो यह तेल में बिखर सकता है। जब ये बॉल्स थोड़े से फर्म हो जाए तो हम इन्हें अलट पलट करते हुए गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। इन्हें फ्राई करते समय हमें फ्लेम को मीडियम रखना है। अगर हम फ्लेम को हाई रखेंगे तो ये ऊपर से जल जाएगा और अंदर से कच्चा रह जाएगा। अब इन पकौड़ों में गोल्डन ब्राउन कलर आ चुका है। अब हमें इन्हें इससे ज्यादा नहीं तलना है। अब इन्हें तेल से बाहर निकाल लेंगे। इन्हें तलने में मुझे पाँच मिनट का समय लगा है। अब हमारे प्याज के पकौड़े एकदम रेडी हैं। आप देख सकते हैं कि ये कितने क्रिस्पी बने हैं। ये ऊपर से एकदम क्रिस्पी और अंदर से एकदम सॉफ्ट होते हैं। एक मैं आपको तोड़कर दिखाती हूँ। ये देखिए, ये कितने क्रिस्पी हैं और अंदर से उतने ही ज्यादा सॉफ्ट हैं। ये खाने में भी बहुत ही ज्यादा टेस्टी होते हैं। ये रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए take care and bye bye.